नमस्कार अंतराश्टी खबरों के हमारे इस बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ चंदर शेकर जोशी इस बुलेटिन में हम आपको रूबरू करवाते हैं दुनिया भर की हल चल से तो आएए शुरुवात करते हैं और सबसे पहले आपको दिखाते हैं अंतराश्टी सुर्खिया लिबनानी संगठन हिजबुला ने उत्तरी इसराइल पर दागे सतर से अधिक रॉकेट इसराइली सेना के हिजबुला के ठिकानों पर हमले में तीन की मौत गाजा में मानवी असाहिता के आपूर्ती बढ़ाने के लिए पश्चिम ने तेज किये प्रयास समुद्री मार्ग से पहुची मदद अंतराष्टी इसराइल ने रफा ओपरेशन का किया बचाओ दक्षिन अफरीका की आचिका को सच्चाई से भटकाने का बताया प्रयास इसराइली वकीलों ने कहा रफा में हमास के आतंकी ठिकानों का सफाया जरूरी भारत ने चाबहार परयोजना को बताया पूरेक शेत्र के लिए लाफकारी विदेश मंत्राले की भारत इरान समझोते को सीमित नजरिये से न देखने की अपील चाबहार की सराहना के बीच ग्वादर पोर्ट की नाकामी की भी चर्चा पाकिस्तान चीन का प्रोजेक्ट विफल युक्रेन युद्ध के बीच रूस के राष्टरपती का बड़ा बयान कहा युक्रेनी शहर खारकियू पर कबजे की नहीं कोई योजना उत्तर पश्चमी खारकियू में रूसी सेन ने अभियान का किया बचाओ कहा अपनी सीमा के आसपास सुरक्षा जोन बनाना है हमारा लक्ष और आईए सबसे पहले आपको लिए चलते हैं एशिया की ओर गाज़ा के विविन इलाकों में हमास के खिलाफ इसराइल का सेन अभियान लगातार जारी है गाज़ा के जैतून इलाके में इसराइली सेना ने हमास की सुरंगों के एक तंत्र को नश्ट कर दिया इसराइल का कहना है कि यहां हमास के करीब 150 आतंकी मारे गए हमास भी इसराइली सेना पर लगातार हमले कर रहा है इस बीच गाज़ा में आम लोगों का विस्थापन भी बड़ी चुनोती बना हुआ है गाज़ा में इसराइल का सेन्य अभियान लगातार जारी है इसराइली सेना हमास के आतंकी ठिकानों को चुन-चुन कर निशाना बना रही है गाज़ा के जैतुन इलाके में इसराइली सेना ने हमास की सुरंगों के एकतंत्र को नश्ट कर दिया हमास के जिन धांचों को निशाना बनाया गया उनमें मिसाइल दागने वाले ठिकाने भी शामिल है जैतून में हुए ओपरेशन में लगबग 150 आतंकियों को मार गिराया गया उधर हमास की तरफ से इसराइल सेना पर हमले भी जारी है समुध्री मार्क से गाजा में मानवीय सहता पहुचाने के लिए अमेरिका ने बड़ी पहल की है अमेरिका द्वारा तयार एक अस्थाई तट पर सहता की खेप उतरने लगी है गाजा में अधिक लोगों तक मदद पहुचाने की दिशा में यह एक बड़ा कदम है इस आस्थाई घाट का उद्देश ये फलस्तिनी लोगों को महत्वपूर्ण मानविय सहयता पहुचाना है ये संयुक्त राश्ट के साथ समन्वित एकंतर राश्ट्री इस्तर पर समर्थित प्रयास है हम गाजा में मानविय सहयता के प्रभा को बढ़ाने के लिए कई हफ्तों से यूएस एंड की टीम साइप्रेस इस्राईल और संयुक्त राश्ट के साथ कंधे से कंधा मिला कर काम कर रहे हैं वही लेबनाउन के सशस्तर समू हिजबुला की तरफ से भी इस्राईल पर मिसाइल हमले जारी है हिजबुला की तरफ से उत्तरी इस्राईल में 75 रॉकेट दागे गए हलाकि इस्राईल की आयरें डॉम वायू रक्षा प्रणाली ने इन रॉकेटों को हवा में ही मार गिराया एक रॉकेट के इस्राईली इलाके में गिरने से दो लोग घायल हो गए इस्राईल हमास संघर शुरू होने के बाद हिजबुला की तरफ से एक साथ दागे जाने वाले ये सबसे अधिक रॉकेट है इस्राईली सेना हिजबुला के ठिकानों पर लगातार हमले कर रही है दक्षणी लेबनौन के नजारिया में इस्राईली सेना ने हिजबुला के एक ठिकाने को धोस्त कर दिया यहां से हिजबुला इस्राईली लड़ाको विमानों को निशाना बनाने की साजिश रच रहा था इस बीच गाजा में आम लोगों का विस्थापन भी बड़ी चोनोती बना हुआ है अंतराश्य राहत संस्था वर्ल्ड फूट प्रोग्राम के अनुसार गाजा में पिछले कुछ दिनों के भीतर ही लाखो लोग विस्थापित होए है इसराईली सेना द्वारा रफाव में सेना उतारणे की घोषण के बाद वहां से बड़ी संख्या में लोग दूसरे ख्शेत्रों की तरफ जा रहे हैं संगर्ष और विस्थापन के बीच गाजा में स्वास्ते सेवाएं लगातार चर्मराई हुई है विश्व स्वास्ते संगठन का कहना है कि Medical साहता आपूर्ती बाधित होने से मुश्किले बढ़ गई है हमारे पास चिकितसा आपूर्ती नहीं है, हमारे पास इंधन नहीं है अस्पताल हैं लेकिन उन्हें खाली करने का नडेश मिल रहा है हमारे पास ऐसी स्थिती है जहां हम आगे नहीं वड़ सकते हैं इस भीश मामले की गूँज अंतर राश्टे स्तर पर लगातार सुनी जा रही है इसराइल के वकीलों ने सेयुक्त राश्ट की सर्वोच अदालत में अपने देश का पक्ष रखा इसराइल के अदालत को बताया कि उसे आत्मरक्षा के लिए रफा में पूर्ण जमीनी सैन्य अभियान का अधिकार है जान रहे कि दक्षन अफरीका ने अंतर राश्टे अदालत का दरवाजा खटखटाया है उसकी याचिका में अपील की गई है कि इसराइल को रफा में सैना उतारने से रोका जाए रफा में सैना उतारने को लेकर कई पश्चिमी देश भी इसराइल को रोक चुके है 13 पश्चिवी देशों ने इसराइल से आववान किया कि वो इस सैन्य अभ्यान को न छेड़े आववान करने वाले देशों में आस्ट्रेलिया, प्रिटेन, कनाडा, जपान, न्यूजिलेंड, दक्षिन कोरिया, डैनमार्क, फिनलेंड, फ्रांस, जर्मनी, इटली, नीदरलेंड और स्विडन शामिल है इसराइल का लगातार कहना है कि रफा में हमास ने सुरक्षित आतंग की अड़े बना लिये हैं, जिनका सफाया बहुत जरूरी है चीन दौरे पर गए रूसी राष्टपती, ब्लादिमीर पुतिन ने संकेत दिये हैं कि वो युक्रेन मसले पर समझोता वारता करने के लिए तयार है लेकिन रूस किसी भी तरह की चेतावनी को बरदाश्ट नहीं करेगा वहीं पुतिन ने कहा कि रूस चीन ब्यापार में आ रही समस्याओं का समाधान खोजा जा सकता है पुतिन ने चीन के उत्तर पूर्वी शहर हारविन का भी दौरा किया रूसी राष्टपती छे महने में दूसरी बार चीन के दौरे पर है ऐसे में चीन के राष्टपती शी जिंग पिंग और रूस के राष्टपती पुतिन के बीच कुछ एहम बैठके बंद दर्वाजों के पीछे हुई तो वही पुतीन ने चीन के शहर हारविन मिस्थित चीन की आजादी के दौरान शहीद हुए सोव्यत सहनिकों की समारक पर जाकर उन्हें श्रधानजली दी दोनों ने दाओं ने बीचिंग के जोंगनान हाई में युकरेन समीत अन्यरण नितिक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए बैठक की वही पुतीन ने एक प्रेस कॉन्फरेंस की जिसमें उन्होंने कही अहम मुद्दों पर टिपड़ी की पुतीन ने संकेत दिये कि वह युकरेन मसले पर समझोता वारता करने के लिए तयार है लेकिन रूस किसी भी तरह की चेतावनी को बरदाश नहीं करेगा पुतीन ने युकरेन पर आरोप लगाया कि वह पश्टिमी देशों के दबाव के कारण बाचीत का विकल्प छोड़कर लड़ाई के रास्ते को अपना रहा है रूस युकरेन जंग में खारकीव शेत्र में तेजी से आगे बढ़ रही रूसी सेना का लक्ष केवल अपनी शुरक्षा के लिए एक बफर जोन बनाना है राश्ट्रपती पूती ने साफ किया कि खारकीव शेहर पर कबजा करना रूस की योजना का हिस्सा नहीं है युकरेन संकट के समाधान पर बात की गई है राश्ट्रपती शी जीन पिंग ने मुझे बताया कि उनके हालिया यूरोप दोरे पर इस बारे में चर्चा की गई चीन इस समस्या को शांती पुरवक तरीके से हल करने को तयार है हमने क्यू से अपनी सेना हटा ली थी लेकिन उन्होंने इस समझोते को खत्म कर दिया अब हम अंत तक लड़ेंगे दोनों नेताओं के रिष्टों में दिख रही गर्म जोशी दोनों देशों के बीच रणनीतिक साज़ेधारी को मजबूती से पेश करती है पुतीन ने चीन के उत्तरपुर्वी शहर हारबीन के दौरे के दौरान हारबीन इंस्टिटूट ऑफ टेकनलोजी का दौरा किया इस इंस्टिटूट के शुरुवात 1920 में चीन और रूस ने एक साथ की थी पुतीन ने संकेत दिये कि रूस चीन वैपार में आ रही समस्याओं का समधान खोजा जा सकता है अमेरिका द्वारा रूस पर लगाए गए प्रतिबंदों के कारण रूस को खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है वही अमेरिका द्वारा चीन निर्मित इलेक्ट्रोनिक वहानों पर लगाए जा रहे टारिफों को पुतीन ने अनुचित करार दिया है चीन की बनाई हुई कारें ज्यादा बहतर हैं अमेरिका द्वारा चीन पर लगाएगे प्रतिबंध साफ तोर पर अनुचित प्रतिसपर्धा को जन देता है सबता समालने के बाद राश्रपती पुतीन ने सबसे पहला चीन का दौरा किया है ऐसे में अदौरा हर लिहास से जरूरी हो जाता है फिर चाहे वो रूस यूक्रेन जंग हो या दोनों देशों के रिष्टे इरान में चाबहार पोर्ट को लेकर हाल ही में भारत और इरान के बीच एक दीर्ग कालिक समझोता हुआ है ये समझोता भारत के लिए काफी महतुपूर है इससे अफगानिस्तान, मध्य एशिया और यूरेशिया तक भारत का व्यापारिक समपर्क और मजबूत होगा चीन, पाकिस्तान, आर्थिक गलियारे के प्रमुकेंद्र, ग्वादर पोर्ट से अगर इसकी तुलना करें तो ये काफी फायदे का सौधा है और इरान के बीच हुआ हालिया दीरकालिक समझोता बेहद एहम माना जा रहा है दस वर्षों के लिए हुए इस समझोते से चाबहार में भारत की दीरकालिक सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित हुई है ये पहल क्षेत्रिय कनेक्टिविटी के साथ साथ अफगानिस्तान, मद्य एशिया और यूरेशिया तक भारत के संपर्क को आसान बनाएगी We see a Chah-Bahar as India's commitment towards realizing the potential of the place as a connectivity hub for Afghanistan and for landlocked Central Asian countries. You know that this port is being operated by India Ports Global Limited since 2018. and through the port we have been able to supply and provide a lot of humanitarian assistance to Afghanistan. In the past, since 2018, we have supplied 85,000 metric tons of wheat, 200 metric tons of pulses and 40,000 liters of pesticide melathion to Afghanistan through this port. चाबहार की सफलता की कहानी जानकारों का ध्यानक खेत्र के एक और पोर्ट की असफलता की तरब खीच रही है. पाकिस्तान का अरब सागर के तट परिस्थित ग्वादर पोर्ट घाटे का सौदा साबित हुआ है. चीन पाकिस्तान आर्थिक गल्यारे का प्रमुकेंद्र करार दिये जाने के बावजूद इससे ना तो राजस्व हासिल हो रहा है और ना ही वानिजिक शिप्मेंट गत्विधियों को रफ्तार मिल पाई है. ग्वादर के हालात इस बात से समझे जा सकते हैं कि बीते आठ वर्षों में यहां अंतराष्ट्रिय समुद्री यातायात की आवाजाही ना के बराबर हुई है. 2016 और 2022 में तो यहां पूरे साल में केवल 4-4 समुद्री मालवाहक पोथ ही पहुँचे जिस पोर्ट को 1,37,000 कंटेनर प्रती वर्ष ख्शमता के हिसाब से विक्सित किया गया था. वहां लगभग कोई भी कारगो नहीं आता जिससे पाकिस्तान को आमदनी हो. इन हालात के बाद भी चीन की चाइना ओवरसीज पोर्ट होल्डिंग कंपनी ने इस पोर्ट को 40 साल की लीज पर हासिल किया है. इसको लेकर जानकारों का मानना है कि चीन के असली मंचा कुछ और दिखाई देती है. चाइना का VRI प्रोजेक्ट आर्थिक नहीं बलकि सैन्य और सामरिक है. दुनिया में भले ही वो इसे इस तरह से प्रोजेक्ट कर रहा है कि इसका अंतिम मुदेश्य चाइना और विश्व की आर्थिक विकास के लिए है. हकीकत यह है कि चाइना एशिया और एफ्रीका के छुड़ी चुड़ी देशों को अपने कर्ज के बोज दले दबाकर इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पर वहां की स्ट्राटेजिक लोकेशन्स वाली पोर्ट्स और एरपोर्ट्स को हथिया रहा है. इन फैसिलिटीज को वो आने वाले समय में सैन्य और साबरक दिश्टी से इस्तेमाल करने का प्लान रखता है. स्री लंका की हमद्धोता पोर्ट और पाकिस्तान की गवदार पोर्ट इसी श्रंकला में हाती है. गवदर जैसे सीपेक प्रोजेक्ट्स के लिए चीन पाकिस्तान को रिन देता है. फिर इनका ठेका भी चीनी कमपनियों को ही मिलता है. इसका सीधा मतलब निर्माल के लिए भुक्तान के मामले में पाकिस्तान को दिया गया चीन का रिन वापस चीन को ही चला जाता है. पर य पौक influencer को सिर्फ दस प्रतिशत राजसु ही मिलता है। इतना ही नहीं, इस राजसु से आर्थिक तौर पर खस्ताहाल पाकिस्तान के प्रांत बलूचिस्तान को कुछ भी नहीं मिलता जहां ये स्थित है। इस वज़े से इसको लेकर आक्रोश और प्रोजेक्ट में लगे चीनी नागरिकों पर हमले भी होते रहते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट डीडी न्यूज भारत ने P.O.K. में पाकिस्तान के खिलाब भारी जनाक्रोश को दमनकारी नीतियों का परिणाम बताया है। विदेश मंतराले के प्रवक्ता ने P.O.K. सही संपून केंद्र शासित प्रदेश, जमु कश्मीर और लदाग को भारत का अभिनांग बताया। से का उनका लाब नहीं पहुंच रहा है। यान पाकिस्तान अधिक्रित कश्मीर का की बात है। Union Territories जो जम्मू के, लदाह के और कश्मीर के जो हैं वो भारत के अभिनंग हैं, अभिनंग रहेंगे एक छोटा सा ब्रेख लेते हैं यहाँ पर सियासी पिसाथ पर राजनीति का गुणाभार गठबंधन की सियासत बदलते पिष्टे देताओं की बयान बाजी देखिये 24 की चुनावती दिन भर सर्फ टीडी न्यूस पर घर पे बहन की शादी है छुट्टी चाहिए कम से कम तीन दिन की चुट्टी चाहिए कम से कम बैस तो आज कल शादियों की सेलिबरेशन हफता आपता चलती है क्यूं देखना हैं भ表示 भई घर परिवारवाले कैसे रिष्टधार कैसे हैं यहन के इस घर में एन के घर में चाहिए है वहन के फ्यूचर का सवाल है राइट तो भाई और यहन एक दिन देश के लिए तो बनता ही है लोग visible मेरे एक्स्क्यूस बन सकते हैं उस तिन फ्री ना होने के लेकिन एक एक्स्क्यूस काफी है कि आपको अपने देश का फ्यूचर डिसाइड करना है मैं यह रेलाइस करता हूं कि कैसे मैं एक आम इनसान इतनी बड़ी देमोक्रेसी में इतना इंपॉर्टेंट डिसाइड होगा है मेरे देश का फ्यूचर जो की बहुत बड़ी चीज और बहुत कम कंप्रीज में यह सक्सेस्पली हो रहा है डिसाइड करो अपने देश का फ्यूचर इतना सिंपल है तुम्हारी कंट्री का फ्यूचर हमारी कंट्री का फ्यूचर हमारे हाथ में है लाइफ में सब्ताइक रोल होता है और हर रोल निभाने के लिए तैयारी करने पड़ती तो आई यू रेड़ी अपना रोल निभाने and make sure कि वो अपने साथ अपनी वोटर आईडी या कोई भी आईडी प्रूफ जैसे अधार कार्ड, पासपोर्ट या डाइविंग लाइसेंस साथ ले कर जाएं। तो फिर अपना रोल निभाएं, कुज अपना रोल अफ लाइफ लाइफ लाइफ। पांच साल में पांच मिनिट तो हम देश को देही सकते हैं। आओ घर के साथ अपना वोट दें। मेरा वोट बेरी वोइस। स्वागत है आपका प्रेके बाद अगली खबर की और आपको लिए चलते हैं और अगली खबर है दुनिया का दिल। जर्मनी के बवेरी या जिले में 6800 साल पुराने इंसान के अवशेश मिले हैं। ये अवशेश नियोलितिक काल के हैं। विशेशक्यों का अनमान है कि ये अवशेश गाओं के मेयर के हो सकते हैं। कबर से कई बेश कीमती चीजें भी मिली हैं। नियोलितिक काल के लिहाज से ये बहुत एहम खोज है। सम्मानित वैक्ति या फिर गाओं के मेयर का रहा होगा। आइचेंडॉर्फ शहर में स्थित एक्सिंग इलाके में कंकाल के मिलने के कारण इस एतिहासिक खोच-खोच थानिये लोग अब एक्सिंगर के नाम से जानते हैं। या अफशेष नियोलिथिक काल के हैं जिसे स्टोन एच के नाम से भी जाना जाता है। जाना कि इस कंकाल के अफशेष अच्छी हालत में नहीं है। पुरा तत्व विशेशग्य कब्र से मिलने वाले मिट्टी के बर्तनों से इसकी उम्र का अनुमाल लगा रहे हैं। लोवर बवीरिया छेत्र में नियोलितिक काल बहुत फलाफूला होगा। हमें इस कंकाल से पता लगता है कि यह गाउंस के किसी बुजुर्ग या उस समय के मेयर का होगा। इस कब्र में किसी सामान निकब्र के मुकाबले चार गुना मात्रा में सामान रखा गया था। नियोलितिक काल से जुड़े अब तक के सबसे पुराने अफशेशों की फिर्यहस्त में अब एकसिंगर भी शामिल हो गया है। लाकि करीब 5300 साल पुराने ओज्जी दाइसमैन के अवशेशों को अब तक नियोलिथिक काल के सबसे पुराने अवशेशों में से एक माना जाता था ओज्जी के अवशेश एक ग्रेशियर से मिलने के कारण बहुत अच्छी हालात में थे लेकिन एक सिंगर समय की मार से नहीं बच पाया है अवशेशों की परताल से मिली जानकारी से पता लगा है कि एक सिंगर की लंबाई करीब एक दशमलव साथ शुन्य मीटर रही होगी जो कि उस समय के ओसत से कहीं अधिक है कबर से मिली बेशकीमती चीजों से पता लगता है कि वह एक मध्यव आयू का व्यक्ति रहा होगा उस समय में ऐसी चीजे विरासत में नहीं मिला करती थी उन्हें हासिल करना पड़ता था इस कंकाल की खोच अप्रेल के मध्य में की गई थी अब उसे आगे के पुरा तत्व जाच के लिए भेजा गया है न्यूलितिक काल के बारे में यह हवशेश कई कड़ियों को जोनने का काम कर सकता है बात है 1990 की धक्षणी जर्मनी की एक खदान में काम करने वाले श्रमिकों को आर्कियोप्टेर्क्स जिवाश में मिला था जिसकी बनावट पक्षी की तरह है लेकिन ये एक डाइनसोर है फिलाल इस जिवाश में को शिकागो फील्ड संगरहलाई में रखा गिया है ये रिपोर्ट देखी आपके आसपास उड़ने वाले पक्षी हों या फिर दूर बरफीले इलाकों में रहने वाले पेंग्विन ही क्यों ना हो यह सब जीते जागते डाइनसोर का ही विक्सित रूप है इस बात को सही साबित करता दिख रहा है 1990 के दशक में दक्षिनी जर्मनी के सोलन होफिन क्षेत्र से मिला एक जीवाश म जिसका नाम है आर्कियोप्टे रिक्स इतिहास की इस एहम कड़ी की खोच वहीं खदान में काम करने वाले श्रमिकों ने की थी इस फॉसिल से पता लगता है कि यहाँ पाई गए पक्षी के पंक पंजेदार थे और इसकी पूछ एक लंबी हड़ी की तरह अब तक मिलने वाला यह पहला ऐसा अवशेश है जो कि डाइनसोर का तो है लेकिन इसकी बनावड एक पक्षी की तरह है हाला कि यहाँ मिले फॉसिल्स ने दूसरी बहस को भी जन्म दे दिया कि डाइनसोर विलुप्त नहीं हुए बलकि वह पक्षियों के आकार में ढल गए शिकागो में स्थित फील्ड संग्राले ने कुछ एजिन्टों की मदद से ऐसे फॉसिल्स को अगस 2022 में खरीदा इसके बाद से आर्कियोप्टेरिक्स जिवाश्म के असली स्वरूप को देखने के लिए फील्ड संग्राले में पजटकों की भी लगने लगी पक्षियों के इतिहास को लोगों को रूबरू कराने वाले विशेशग्य अब इसकी तह में जाकर अपने अनुभवों को साजा कर रही है आर्कियोप्टेरिक्स एक ऐसा जिवाश्म है जो की बताता है कि हमारे आसपास जो भी पक्षी हम देख रहे हैं वै जीविट डाइनासूर है हमारे आसपास मौझूद सभी पक्षियों के विकास की यातरा को समझने के लिए ये एक पहली कड़ी है आर्कियोप्टेरिक्स अब तक का सबसे ज़रूरी जीवाश्म है चार्ल्स डाविन के इविल्यूशन के सिध्धान पर मुहर लगाने वाला यह पक्षियों का सबसे पहला जीवाश्म है शिकागो का आर्कियोप्टेरिक्स जीवाश्म अपनी तरह का दुनिया में 13 जीवाश्मों में से एक है संग्राले ना केवल जीवाश्म को संजोय हुए है बलकि आधुनिक तकनीक के जरिये पक्षि को दर्शकों के सामने जीवन्त करने का भी काम कर रहा है यहाँ आने वाले पर्यटक प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं कि पक्षि उस वक्षि दिखने में कैसा लगता होगा मेरे लिए इसके साथ काम करना किछी सपने के साकार होने के बराबर था यह एक ऐसी परजाती है जिससे हम बीते 163 सालों से जानते हैं 12 के करीव अफशेश हमारे पास पहले से ही मौजूद हैं जिन में से आदे ही पूरे हैं हम इस धाचे के बारे में बहुत कुछ जानते हैं लेकिन बहुत कुछ जानना अभी वी वाकी है मानव इतिहास की यात्रा बेहद रोचक है और ऐसे अवशेश इस यात्रा के एहम बिंदूओं को एक साथ संजोने में मददगार साबित होते हैं डाइनसौर का क्या हुआ इस सवाल का जवाब आज तक हमारे लिए पहेली बना हुआ है लेकिन आर्कियोप्टेरिक्स जैसे जिवाश मकामिलना इस सवाल के जवाब को ढूणने में एक एहम कड़ी साबित होगा और आए अब आपको दिखाते हैं विश्व असनस्किर्थी फ्रांस में विशुभर की दिगज सिनेमा हस्तियों का जमावडा है कान फिल्म महुसव में दुनिया की चुनिंदा फिल्मों की स्क्रिनिंग जारी है इनमें भारतिय फिल्में भी शामिल है अभिनेत्री मीता वशिष्ट भी इस फेस्टिवल में शामिल है उनकी फिल्म दा शेमलेस भी इस आयोजन का हिस्सा है दूरदर्शन ने उनसे विशेश बाचीत की आई आई आपको दिखाता है भारत पर जो हम बता रहे थे यहां पर कई सारे सितारे भी आई हुए हैं मीटा वशिश भी यहां पर है भारत पर का अयोजन किया गया है यहां पर क्या चाहरे हैं अप मैनी भारत यहां पर है मैनी भारत है तो आपको लगता कि आप अपने ही देश में हैं तरह से बड़ा बड़ी सांतवना मिलती है कि थोड़ा nervousness होता है आप कहीं एक देश में जा रहे हैं कान फेस्टिवल में, पहले बार है मेरा, पहली बार है, तो यहां इसका होना, आपको ऐसा लग जा कि नहीं, आप गहर से बहुत दूर नहीं हैं, आप यहां पर अपनी movie के लिए भी हैं, हम आप से वापस कोशिश करे पकड़ने के लिए, लेकिन आप अगर यहां पर हैं, तो थोड़ा उसके बारे में बता दें, और कितनी बड़ी बात है भारत के लिए इतना बड़े स्थर पर साथ फिल्में ले जाना या उससे भी जादा फिल्में, बहुत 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 घर्व का एक उतसब है हमारे भा है तुपूर और बहुत इंपॉर्टन सेग्मेंट है, यह हाला कि उसके प्रोडूसर्स बहुत सारे हैं, फ्रेंच हैं, स्विस हैं, इंडियन हैं और बहुत सुंदर फिल्म हैं, उसमें श्रिंगार रस और वीबस रस का एक बड़ा प्यारा मिश्रन होगा यहां जब हम आते हैं भारत पवेलिन में, भारत पर्व का उत्सा हम मना रहे हैं, ऐसे में आपने क्या बदलाव देखा है, लोगों के नजरिये हो कि भारत की जो फिल्म जगत से जितने भी जुड़ी वे पहलू हैं, कितना बदलाव आया है देखे, यह बहुत बड़ी बात है कि एक हिंदी फिल्म है, जो हिंदी में बनने वाली हिंदी भाषा में, उसमें पास यॉर्पन प्रडूसर्स हैं, यह सोचे कितनी बड़ी बात है, और मुझे लगता है यह बहुत महत्वपून है कि यह सिनमा जो चीज होती है, फिल्मेक स्थान है पूरे संसार में, और जब लोग बाहर से हिंदुस्तानी सबजेक्ट में इनवेस्ट करते हैं, तो हमें दाद देनी चाहिए, इज़त करनी चाहिए उनकी भी और अपनी भी है, अब से बात करने के लिए धन्यवाद मीता जी, तो जिस तरीके से मीता जी भी बता चड़कर भारत में हिस्सा लिया है, सिलेक्ट हुआ है, तो ये सभी भारती के लिए एक गर्फ वाली बात है, क्यामरा पसंद किशन चन के साथ, शामा मिश्रा, डीडी न्यूस, क्यान, फ्रांस तो अंतराश्री खबरों के हमारे इस बूलेटिन में फिलाल इतना ही, आप हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए, नमस्कार